पहाड़ों की गोद में बसा उत्तराखंड अपनी प्राकृतिक सुंदरता और प्राचीन मंदिरों के लिए जाना जाता है। लेकिन पिथौरागढ़ जिले में स्थित पाताल भुवनेश्वर गुफा एक अलग ही तरह का रहस्य समेटे हुए है। कहते हैं कि इस गुफा की गहराई में आज भी मौजूद है भगवान गणेश जी का कटा हुआ सिर। पुराणों में एक कथा है जो बताती है कि क्रोध में आकर भगवान शिव ने गणेश जी का सिर धड़ से अलग कर दिया था। बाद में माता पार्वती के आग्रह पर शिव जी ने एक हाथी का सिर गणेश जी के शरीर पर स्थापित किया। लेकिन यही कहानी खत्म नहीं होती। पौराणिक कथाओं के अनुसार शिवजी ने गणेश जी के कटे हुए सिर को पाताल भुवनेश्वर गुफा में रख दिया था। इस गुफा का वर्णन स्कंद पुराण के मानस खंड में भी मिलता है। वास्तविकता यह है कि पुरातात्विक या वैज्ञानिक रूप से इस बात का कोई प्रमाण नहीं मिला है। गुफा के अंदर भगवान गणेश जी की एक शिला मूर्ति जरूर विराजमान है, जिसे आदि गणेश के नाम से जाना जाता है। श्रद्धालुओं का मानना है कि इस गुफा में दर्शन मात्र से ही पापों का नाश होता है और मोक्ष की प्राप्ति होती है।